Hello friends, welcome to our channel. आप देख रहे हैं next9life. आप सभी का स्वागत करना चाहेंगे। तो आज की मेरी इस खास रिपोर्ट में हम बात करेंगे Salman Khan और Aishwarya Rai बच्चन के बारे में। पर हम खास तौर पे बात करने जा रहे हैं Aishwarya Rai के Parents के बारे में और उनका कैसा रिलेशन था Salman Khan के साथ। अब ये काफी लोग जानते हैं कि ऐश्वर्या और सलमान का एक समय पर अफेयर चल रहा था, ये दोनों एक दूसरे के काफी क्लोज थे। हालांकि बाद में ऐश्वर्या ने बहुत बड़े-बड़े इल्जाम लगाए सलमान के ऊपर। उन्होंने कहा कि सलमान उन्हें, अ, पीड़ित करते हैं, उन्हें मेंटल और फिजिकल टॉर्चर करते हैं और इस वजह से वे सलमान से दूर हो गई। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि सलमान जो थे वो ऐश्वर्या के लिए बहुत पॉजेसिव बताए जाते थे और वो, अ, ऐश्वर्या को कहीं कहीं दिल से चाहते थे, लेकिन ऐश्वर्या जो थी वे सलमान से, अ, ओवर हो चुकी थी, वे सलमान को नहीं चाहती थी और इस वजह से जो इनका ब्रेकअप भी हुआ था वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हुआ था, ऐसा बताया जाता है। लेकिन दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा कि सिर्फ ऐश्वर्या ही नहीं, ऐश्वर्या से काफ़ी देर पहले ऐश्वर्या के Parents सलमान से, अ, खफा हो चुके थे। आपको बता दें कि ऐश्वर्या के जो Parents थे उन्होंने स्टार्टिंग से ही सलमान को कभी एक्सेप्ट किया ही नहीं। वो नहीं चाहते थे कि ऐश्वर्या जो है सलमान के साथ अपने रिश्ते बनाए। हालांकि उन्होंने कभी ऐश्वर्या को इस चीज़ के लिए रोका नहीं, कभी उन्होंने इस, अ, चीज़ के लिए कभी कोई एक्शन नहीं लिए। उनका मानना था कि ये दोनों बड़े हो चुके हैं, बच्चे नहीं हैं और ये अपनी ज़िंदगी के फैसले खुद कर सकते हैं। ऐश्वर्या को पता है कि उनकी ज़िंदगी के लिए क्या सही है क्या गलत है। लेकिन इस चीज़ को लेकर Salman Khan ने एक बार खुद इंटरव्यू में बात की थी। उन्होंने बताया था कि ऐश्वर्या के जो Parents हैं वे, अ, मुझसे हमेशा से ही ख-, नाराज़ रहते थे और इसका बहुत बड़ा रीज़न था कि उन्हें पता था कि, अ, जो Salman Khan है उनके पहले भी अफेयर चलते थे और इन अफेयर्स की जानकारी जब उनके Parents को मिल गई थी तो उनके Parents जो थे अपनी बेटी के लिए नहीं चाहते थे कि ऐसा लड़का उनके साथ घूमे जो इस तरह की हरकतें पहले कर चुका हो। हालांकि, अ, सलमान ने यह भी कहा कि उनके Parents जो थे वो बहुत ही ज़्यादा, अ, स्वीट थे, उन्होंने कभी भी सलमान के साथ किसी तरह का कोई गलत व्यवहार नहीं किया और ना ही उन्होंने कभी उनको घर से आने के लिए रोका। आपको बता दें कि Salman Khan जो है ऐश्वर्या के घर भी कई बार जाते थे और उनके Parents ने कभी भी सामने से आकर Salman Khan को रोकने की कोशिश नहीं की। हालांकि वे सलमान की इन हरकतों से काफ़ी परेशान थे और इस बारे में अपनी बेटी को कई बार बताते भी थे, लेकिन उन्होंने ये जो डिसीजन था ये इन दोनों पर छोड़ा और फाइनली ऐश्वर्या ने डिसीजन यही लिया कि वे सलमान के साथ अपनी ज़िंदगी आगे नहीं बिताना चाहती हैं और इसका बहुत बड़ा रीज़न कहीं ना कहीं उनके Parents भी रहे होंगे। Parents का भी इन्फ्लुएंस अपने बच्चों पर होता है और अल्टीमेटली ऐश्वर्या के Parents की बात सच निकली और ऐश्वर्या ने भी फाइनली इस बात को माना। next9life की रिपोर्ट।